नमस्कार दोस्तों, EV drive the future में आप सभी का फिर से स्वागत है। विश्व की अग्रणी केमिकल कंपनी एल. जी. केमिकल ने भारत में इलेक्ट्रिक व्हीकल लिथियम आयन बैटरी के प्रोजेक्ट को स्थगित कर दिया है। नीति आयोग द्वारा घोषित बैटरी स्टोरेज पॉलिसी में काफ़ी कुछ स्पष्ट नहीं होने की वजह से भारत में इलेक्ट्रिक वाहनों के निर्माण पर झटका लग सकता है। एल. जी. केमिकल के इस फैसले से पूरे उद्योगों के भविष्य को अंधकार में रख दिया है। गौरतलब है कि एल. जी. केमिकल्स विश्व की अग्रणी लिथियम आयन बैटरी मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों में से एक है। विश्लेषकों के मुताबिक नीति आयोग की ओर से बैटरी स्टोरेज पॉलिसी की घोषणा के बारे में अस्पष्टता होने से एल. जी. केमिकल ने इंतजार करने की नीति अपनाई थी। इसमें देरी होने से कंपनी ने इस प्रोजेक्ट को स्थगित करने का फैसला लिया है। बैटरी इंसेंटिव, स्थानीयकरण में वृद्धि और आयात टैरिफ में गिरावट जैसे मामले को लेकर स्टोरेज पॉलिसी में कोई स्पष्टता नहीं थी। ऑटो सेक्टर की संस्था सियाम के मुताबिक तीन वर्ष बाद भी इस गाइडलाइंस के बारे में स्पष्टता नहीं है। इंडिया एनर्जी स्टोरेज एलायंस द्वारा प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार इलेक्ट्रिक व्हीकल बाजार 30 प्रतिशत की दर से बढ़ने की उम्मीद है। 2026 तक 28 गीगावाट की वृद्धि देखी जाएगी। 2018 में हुई भागीदारी के तहत एल. जी. केमिकल द्वारा महिंद्रा को इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए लिथियम आयन की आपूर्ति करनी थी। महिंद्रा इलेक्ट्रिक के सीईओ महेश बाबू कहते हैं कि इस प्रोजेक्ट के बारे में कई बार चर्चा हुई है, लेकिन यह प्रोजेक्ट कब शुरू होगा इस बारे में कोई जानकारी नहीं है। धन्यवाद।